उत्तर प्रदेश के हमीरपुर जिले में सरकारी गौशाला से गायें छोड़ देने से नाराज किसानों ने पुलिस और बी डी ओ के सामने ही ग्राम प्रधान पति और उसके गनर की जमकर पिटाई की और उसकी राइफल छीनकर पुलिस को सौंप दी। घटना की सूचना पर एस डी एम सी ओ मौके पर पहुंचकर घटना के कारणों की जांच कर रहे हैं। देखिए ग्राम प्रधान पति और उसके गनर को घेर कर किस तरह से किसान धक्का मुक्की के बाद जमकर पिटाई कर रहे हैं। पहले आप देखिए, पुलिस के सामने ही ग्राम प्रधान पति को किसान थप्पड़ लात घूसों से पीट रहे हैं। सबके सामने दे दनादन जारी है। यह सब क्यों हुआ बता रहे हैं ग्रामीण। हमीरपुर जिले में सुमेरपुर थाने के पचखुरा गांव में अन्ना जानवरों को बंद करने के लिए सरकारी गौशाला बनी है। बीती रात इस गौशाला से गायें छोड़ दी गई, जिससे सैकड़ों गायें खेतों में घुस गई और फसलों को खा गई। सुबह जब ग्रामीणों ने खेतों में गायों को चरते देखा तो उनका पारा चढ़ गया और उन्होंने ग्राम प्रधान पति को घेर कर गायों को छोड़ने की शिकायत की। तभी ग्राम प्रधान का गनर राइफल लेकर आ गया और ग्रामीणों पर राइफल तान दी। बस फिर क्या था, ग्रामीणों ने प्रधान पति और उसके गनर की जमकर पिटाई कर दी, वो भी पुलिस के सामने। ग्रामीणों का कहना है कि उनकी सभी फसलें गायें चर गई हैं। किसानों द्वारा ग्राम प्रधान पति की पिटाई की सूचना पर एस डी एम और सी ओ पचखुरा गांव पहुंचकर जांच पड़ताल में जुट गए हैं। एस डी एम सी ओ ने इस घटना पर बताया कि बुले बुंदेलखंड में पिछले कई सालों से किसान देव की आपदाओं से जूझ रहे हैं। इस इलाकों में लाखों की तादाद में घूम रही अन्ना गायें किसानों की फसलों की दुश्मनें बनी हुई हैं। इन गायों के लिए हर गांव में सरकारी गौशालाएं बनाई हुई हैं। इन गौशालाओं में गायों के खाने पीने का कोई इंतजाम नहीं है, जिससे हर रोज गायों की मौत हो रही है और मौका पाते ही गौशालाओं से छूटी गाय मिनटों में खेतों में खड़ी फसलें चर जाती हैं। आज पचखुरा गांव में भी यही हुआ, जिससे ग्राम प्रधान पति को किसानों के गुस्से का शिकार होना पड़ा। हमीरपुर से संवाददाता अमित मिश्रा की रिपोर्ट।
हम्म, क्या नाम है भैया आपका?
जी पवन सिंह।
क्या हुआ है आज आपके साथ?
जी करीब यहाँ जानवर रात में छूट गए पूरे, जब आधा दर्जन किसानों की फसल चर गई पूरी, जिसमें सौ डेढ़ सौ आदमी गांव का आया। प्रधानों से प्रधान से कहा, लेकिन प्रधान इतना दबंग होने के बाद तुरंत मैं उसके लड़के ने संजय सिंह ने संजय ने राइफल तान दिया तान दिया मैंने पकड़ा वो तो तुरंत मैंने मैगजीन खींच लिया, मैंने फायर कर देता। छोटा लड़का उसका दुनाली लेके आ गया।
तब क्या अधिकारी मौके में थे?
सब अधिकारी भी सी डी ओ थे ये सब, और मैं सौ नंबर पर पुलिस भी आ चुकी थी। जो वो मैंने राइफल खींच के तुरंत रा, राइफल खींच के मैंने सौ नंबर को पकड़ाया, मैगजीन मैंने खींच लिया, ने फायर कर देता। फिर फिर उसका छोटा वाला लड़का, क्या नाम है, संदीप,
खैर कित आपकी कितनी बीघा खेती का नुकसान हुआ?
मेरी करीब पाँच बीघा ज़मीन चर गई और वो है तो कई लोगों की फसल चर गई।
तो आप आपने क्या बोया था?
हम गेहूँ बोए थे।
क्या नाम है आपका?
राजेंद्र पाल सिंह।
कितना क्या नुकसान हुआ है आपका?
हमारा गेहूं चर गया, पूरी गाय निकल गई थी और पहले उर्दा चल गया, चर गया पूरा।
हम्म हम्म हम्म
इसके बाद आज गेहूं भी तिबारा चर नुकसान हुआ, तार तोड़ करके चली गई भूखी गाय।
हम्म
पैसा जौन आता है तो प्रधान अपना अपने पास उसमें खर्च करता है और यहाँ चारा घास नहीं लाता।
हम्म
भूखी गाय तार तोड़ करके चली जाती है।
फिर
फिर क्या अब नुकसान है।
तो अधिकारी आए हैं, क्या कहा आप लोग?
अधिकारी आए हैं, अधिकारी हम ही को घुड़क कर ऊपर से चले गए।
हम्म
हाँ, और वहाँ पे जा कर के झगड़ा गड़ा हो गया।
प्रधान ने क्या, प्रधान की शिकायत की आप लोगों ने?
प्रधान से शिकायत किया तो प्रधान लोग आए तो प्रधान ने उनको गाली गलौज किया, राइफल उठा लिया, उन्होंने झगड़ा कर दिया।
सर, पचकुरा गांव में आज ग्रामीणों ने जाम लगाया है, कुछ मांग रखी है कि सैकड़ों बीघा अन्ना जानवर खेती चर गए हैं, क्या है पूरा मामला?
अच्छा रुकिए एक मिनट में बात करता हूँ।
पचकुड़ा बुजुर्ग गांव में ये जानकारी प्राप्त हुई थी कि गौशाला से पशुओं को निकाल दिया गया है, पशुओं द्वारा जो है कुछ किसानों की फसल चर ली गई। इसी को लेकर के गांव वालों में आपत्ति थी। गांव वालों ने रास्ते को रोका था थोड़ा सा, उसको देख लिया गया है और ये जांच कराई जा रही है कि किस किस किसान की फसल कितनी नुकसान हुई है।
चरवाहों में भरपेट भोजन न देने का भी आरोप है, जिससे किसानों की खेती चर रहे हैं अन्ना जानवर, दिन में चरवाहा भी नहीं प्रधान रखे हुए हैं, क्या है पूरा?
चार चरवाहे चौकीदार रखे गए हैं और पर्याप्त चारा और भूसे की व्यवस्था कराई जा रही है, पैसा दिए जा रहे हैं प्रधान और सेक्रेटरी के माध्यम से। तो आपने देखा भी होगा, हमने भी तो गौशाला देखा कि वहाँ पर जो है पूरा सेट भी लगा है, बाउंड्री भी बनी है, तो व्यवस्थाएं सब हैं। अब ये कैसे हुआ है, कैसे पशु निकले हैं, अब इसकी भी हम लोग जांच करा रहे हैं और जो भी जिम्मेदार होगा उस पर हम लोग कार्रवाई करेंगे।
सर, पचकुरा गांव में आज ग्रामीण अपनी शिकायत दर्ज करा रहे थे प्रशासन से, उतने में ग्राम प्रधान ने कुछ ग्रामीणों पे राइफल तानी है, क्या है पूरा मामला?
पचखुरा गांव थाना सुमेरपुर अंतर्गत आज ग्रामीणों ने आरोप लगाया था कि प्रधान ने पशु खोल दिए, जिसको लेकर आक्रोश व्यक्त कर रहे थे लोग। उसी दौरान एक विवाद की स्थिति उत्पन्न हुई, जिसमें दोनों पक्ष एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं। एक पक्ष का ये कहना है कि मेरे साथ मारपीट हुई, दूसरे पक्ष का कहना है कि उसने राइफल तानी। घटना की सूचना मिलने पर तत्काल पुलिस पहुंच गई, जांच चल रही है, आवश्यक वैधानिक कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
एक वीडियो भी वायरल हुआ है जिसमें प्रधान को देखा गया है कि वो राइफल ताने हुए मारपीट हो रही है ग्रामीणों प्रधानों।
अब वीडियो प्राप्त होने पर उसकी भी जांच करा के तदनुरूप वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।
J B D Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।